Brought to you by Agilis Diagnostics Agilis Diagnostics नवस्कार, राशी चक्र में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ प्रवीण मिस्र आईए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा सबसे पहले बाद आज के पंचांग की 22 जुलाई 2024 दिन सोमवार स्रावन मास चल रहा है क्रश्न पक्ष है प्रतिपदा तिथी रहेगी दोपहर एक बजकर ग्यारा मिनट तक फिर दुतिया तिथी प्रारंब हो जाएगी स्रावन नचत्र रहेगा राद को दस बजकर एक्किस मिनट तक फिर धनिष्टान अचत्र शुरू हो जाएगा चंद्रमा मकर राशी में गोचर कर रहे है भगवान शूर करक राशी में विराजमान है आज अभीजीत मुहूर्त का समय होगा दो पहर 12 वजे से दो पहर 12 वज कर 55 मिनट तक राहुकाल का समय होगा सुबह 7 वज कर 20 मिनट से सुबह 9 वज कर 2 मिनट तक दिशाशूल है पूरव दिशा चलिए शुरू करते हैं आपका राशी फल सबसे पहले बात मेश राशी की मेश राशी वालों के परिवार से जुड़े कारे पूरे होंगे मन में नेगेटिव विचार ना पाले अचानक धन प्राप्त होगा लोगों के कहने पर विचार ना बतले सेहत ठीक रहेगी व्यापार के छेत्र में तेजी आएगी जरूरी टिप धैर रखें शुबरंग भूरा उपाए भगवान शिव को जल अर्पित करें ब्रश राशे रुके हुए काम बनेंगे वानी का प्रयोग सोच समझ करना होगा जीवन में सुख बढ़ेगा मान सम्मान की प्राप्ती होगी अधिकारी आप से प्रशन रहेंगे व्यापार में लाव का योग बन रहा है जरूरी टिप धोकें से बचें शुबरंग सफेद उपाए किसी गरीब को दूद का दान करें मिथुन राशी सिक्षा के छेत्र में सफलता मिलेगी मन में विरोधी विचारों को बढ़ने ना दे अपने काम पर फोकस करें धन की प्राप्ती होगी प्रापर्टी में निवेश की योजना बनेगी व्यापार में आर्थिक इस्थिती में सुधार होगा जरूरी टिप कम बोले शुबरंग के सरिया उपाए भगवान शिव की पूजा करें करकराशी भाग का साथ मिलेगा कारचेत्र में सफलता प्राप्त होगी अपने समय का सदुपियोग करें लोगों से उलजने से बचना होगा परिवार वालों की बातों को अनसुना ना करें व्यापार में हर काम सावधानी से करें जरूरी टिप सेहत का ख्याल रखें शुबरंग गुलाबी उपाए भगवान शिव का जल और दूद से अविशेक करें सिंग राशी अपने खर्चों को कंट्रोल करें काम काज में सफलता मिलेगी सीनियर अधिकारियों से मदद प्राप्थ होगी यात्रा से लाब होगा व्यापार से जुड़े काम बनेगे जरूरी टिप आलस्य से बचें शुबरंग हलका मरून उपाए भगवान शिव को जल अर्पित करें कन्याराश्य आपकी नेतिर्त छमता और बढ़ेगी काम समय पर पूरा होगा क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा अधूरे काम पूरे करने का दिन है पार्टनर्शिप में कोई काम ना करें व्यापार में विस्तार की योजना बनेगी जरूरी टिप नेगेटिव विचारों से बचें शुबरंग हल का हरा उपाए किसी गरीब को फल दान करें अब वक्त है आपके सवाल का हमें सवाल मिला है अनिल कुमार का इनकी डेट अब बर्थ है 11 अप्रेल 1990 जन्म का समय सुबह 7 बज कर 25 मिनट और जन्म इस्थान दुरगापुर का है इनका सवाल ये है कि ये अपना बिजनेस करते हैं व्यापार में इस समय फायदा नहीं हो रहा है क्या उपाय करें कि इनकी बिजनेस में लाब पढ़ें अनिल जी जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तयार है आपकी ब्रश लगन की कुंडली है और तुला राशी है आपका जन्म स्वाती नचहत्र के प्रथम चरण में हुआ है इस समय आपकी शनी की महादसा चल रही है जो जन्वरी 2023 से शुरू हुई है और ये जन्वरी 2022 तक चलेगी और शनी की महादसा में शनी की ही अंतरदसा जन्वरी 2023 से जन्वरी 2026 तक चलेगी आपकी कुंडली के अनुसार बिजनेस में लाब का समय शुरू होगा अगस्त दोहजार पच्चिस से अगस्त दोहजार पच्चिस से व्यापार आपका तेजी से आगे बढ़ेगा और अच्छा लाब भी होगा अभी पूरी मेहनत से धैरे से काम करते रहें आपकी कुंडली में छटे घर में चंद्रमा बैठा हुआ है मन को शांत रखिए और बार बार अपने विचारों को बदलने से बचिए एकागर चित्र होकर के काम करने की जरूरत है अपने डिसीजन में इस्थिरता बनाने की आवश्यक्ता है उपाय नोट करिए पहला उपाय सवा ग्यारा रत्ती का अमेरिकन डामेंड शुक्रवार के दिन रिंग फिंगर में सोने की अंगूठी में धारन कर लें नियमित रूप से प्रति दिन आप भगवान विश्नु की पूजा करिए और भगवान विश्नु की आरती करें और शनिवार के दिन कम से कम किसी एक गरीब को भोजन दान करें यह उपाय करना शुरू करें जो वियापार में परेशानिया हैं दूर होंगी और आपका बिश्नेस अच्छा चलने लगेगा तो यदि आपके मन में भी सवाल हूँ तो कमेंट बॉक्स में अपनी बर्थ डिटेल और सवाल लिखें वहाँ से हम उठाएंगे और आगे आने वाले कारक्रम में शामिल करेंगे तुला राशी भागे का सपोर्ट मिलेगा करियर को आगे बढ़ाने का समय है महत्य पूर्ण लोगों से मुलाकात होगी किसी तरह की बहस से बचें सेहत को लेकर सावधान रहना होगा शुबरंग, सफेद, उपाय, गव माता को रोटी खिलाएं ब्रिश्चिक राशी हर काम सावधानी से करें रिस्तेदारों से मतभेद हो सकता है अपने खर्चों को कंट्रोल करना होगा प्रापर्टी में आज निवेश ना करें लंबी दूरी की यात्रा से बचें सिक्षा के छेत्र से जुड़े लोगों को अच्छी खबर मिलेगी व्यापार में हानी हो सकती है जरूरी टिप जल्दवाजी से बचें शुबरंग, लाल उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं धन राशे, परिवार के सपोर्ट से काम बनेंगे धन की इस्थिती में सुधार होगा करियर में बदलाव की योजना बनेंगी आपके खर्चे बढ़ेंगे अंजान व्यक्ति पर भरोसा ना करें व्यापार में लाब का योग है जरूरी टिप कम बोले शुबरंग गेरुआ, उपाय भगवान शिव को जल अर्पित करें मकर राशे, आज किसी को पैसा उधार ना दे मन में नेगेटिव विचार हावी हो सकते है प्रतियोगिता के छेत्र में सफलता मिलेगी छोटे रोगों को हलके में ना ले अपने काम पर ध्यान देने का समय है जो लोग बिजनस करते हैं व्यापार में हानी हो सकती है जरूरी टिप धैर रखें शुबरंग आसमानी उपाय किसी गरीब को आटे का दान करें कुम्भराश्य आपकी योजनाएं सफल होंगी कार छेत्र में इस्थिती बहतर होगी कोई अच्छी सूचना मिले की खर्चों में कमी करने की कोशिस करें जीवन साथी के साथ संबंधों में मधुरता बढ़े की व्यापार में लाब का योग है जरूरी टिप इगो से बचें शुबरंग क्रीम उपाय पक्षियों को दाना खिलाएं मेन राशी प्रापर्टी से संबंधित काम बनेंगे छोटी छोटी बातों को लेकर उलजह नहीं परिवार से सहयोग मिलेगा तेजी से काम करने का समय है जो पैसा कहीं फसा हुआ है वो आपको मिल सकता है जो लोग बिजनस करते हैं व्यापार में हर काम सावधानी से करें जरूरी टिप कम बोले शुबरंग, पीला, उपाय किसी गरीब को चावल का दान करें राशी चक्र में आज बस इतना ही कल फीर होगी आपसे मुलकात जिन लोगों का आज जनम दिन है उन्हें जनम दिन की बहुत बहुत बधाई आपका आने वाला समय शुब हो नवस्कार